भारत के सर्फटेस्ट बल्लेबाच विराट कोली ने यहाँ पर एक बल्लेबाच की तारिफ की ए मैं सबसे पहले बात करूंगा यहाँ पर कि विराट कोली ने आखिर किसकी तारिफ की है तो यहाँ पे विराट कोली ने जिसकी तारीफ किया हो पाकिस्तान के बल्लेबाज, ओपनर बल्लेबाज बाबर आजम है, जी हाँ बाबर आजम की तारीफ किया है और कहीं न कहीं वो सही भी है क्योंकि देखिए बाबर आजम अपने खेल का परदरसन काफी अच्छा कर रहे ह अपने बल्ले से काफी run बना रहे हैं और यहां पर विराट कोली उनके पक्ष में कुछ कहते नजर आए उनसे जब सवाल पूछा गया कि भईया आपके हिसाब से सर्वस्रेस्ट बल्ले बाज कौन है आपके हिसाब से सबसे अच्छा बल्ले बाज कौन है वर्तमान टाइम पे मतलब present टाइम पे तो उन्होंने ना आओ देखा ना ताओ और सिधा नाम ले लिया बावर आजम का और अपने statement में कहते हुए नजर आए उनसे मेरी पहली बादचीत साल 2019 के वर्ल्ड कप के दौरान मैंचेस्टर में खेल के बाद हुई थी मैं इमाद वसीम को अंडर 19 वर्ल्ड कप के बाद से जानता हूँ और उन्हें कहा कि बाबर बादचीत करना चाता है फिर उसके बाद हम बैठे और खेल के बारे में बात की मैंने पहले दिन से ही उनमें बहुत सम्मान और आदर देखा है और इसमें कोई बदलाब नहीं आया है इस फैक्ट के बाबजूत की वो शायद सभी फॉर्मेंट में दुनिया के टॉप बल्लेबाज है और ये सही भी है वो लगातार अच्छा परदर्शन करते हैं और मुझे उन्हें खेलते हुए देखना हमेशा अच्छा लगता है तो यहाँ पे साफ तोर पे विराट कोली बाबर आजम की तारीफ करते हुए दिखें इंटर्विव में उन्होंने काफी चीज़े बताई अपनी पहली मुलाकात के बारे में बताई उन्होंने ये भी बताई कि वो टॉप के बल्लेबाज है और साथ ही वो सभी पे आए सी सी रैंकिंग करता और उसमें वो टॉप पांच के बल्लेबाज है हर फॉर्मेंट्स में यहाँ पे हम विराट कोली की बात करें तो विराट कोली वर्तमान समय में नौवे नंबर पे आते हैं वो ओडियाई में और यहाँ पे देखें विराट कोली भी एक समय पर पहले नमबर पे थे और तब उस टाइम पे वाबर आजम ने भी विराट कोली को अपना इंस्पिरेशन बताया था उनसे काफी इंस्पायर हुए थे और यहाँ पे यह प्यार दो तरफा नजर आ रहा है जिहां दोस्तों यहाँ पे एक खिलाडी दूसरे खिलाडी की तारीफ करते हैं नजर आ रहा है और कहीं ने कहीं एक हेल्दी कॉंप्टिशन बताता है जिहां दोस्तों हम आपको बता दे कि भारत और पाकिस्तान का मैच हमेशा से हाई वोल्टेज ड्रामा वाला मैच रहा है और इस तरीके से देखिए पाकिस्तान और भारत दोनों ही टीमें बहुत अच्छा खेल रही है वर्ल्ड किर्केट में और काफी अच्छे दावेदार मानने जा रही है वर्ल्ड कप के लिए और एशिया कप में तो एशिया की टीम रहेगी तो देखना मज़ेदार होगा कि इन खिलाड़ों के बीच जब ये ग्राउंड पे उतरेंगे और एक साथ ग्राउंड पे खेलेंगे तो कितना मज़ा आएगा और कैसी केमिस्ट्री दिखेगी और इस चीज से आप भी सहमत हैं तो हमें कमेंट करके जरूर बताएं और साथ इस वीडियो जाजाजा शेर करें लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें और देखते रहें तोफान स्पोर्ट्स